दोस्तों नमस्कार, my name is Rinku Maurya और आप सभी का एक बार फिर से चैनल पे स्वागत है। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए क्या क्या बेस्ट म्यूचुअल फंड्स हो सकते हैं, वीडियो में क्वेश्चन के माध्यम से हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला हम क्वेश्चन ले लेते हैं। एक वीडियो में इन्होंने कमेंट करा है कि sir please tell me five years plan in mutual fund. आप 10 इयर्स, 15 इयर्स, 20 इयर्स, 30 इयर्स का प्लान बताते हो, लेकिन आप पाँच साल या उससे नीचे का कोई प्लान बताओ जिसमें कि हम इन्वेस्टमेंट कर सकें। पाँच साल के ऊपर का नज़रिया आपको रख करके म्यूचुअल फंड्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। यदि आप Mutual Fund में यदि आप ट्रायल एंड टेस्टिंग करना चाहते हैं तो आप जो है हज़ार या पाँच सौ रुपये की SIP करके आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। पाँच साल के नीचे के पीरियड के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन यदि आप कोई गोल बेस्ड इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, आप कोई फाइनेंशियल गोल लेके आ रहे हैं, तो उसके लिए आपको टाइम यहाँ पर देना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में ही यहाँ पे अच्छे रिटर्न निकल करके आते हैं। तो पाँच साल या उससे नीचे के लिए मैं तो आपको यही बोल सकता हूँ कि आप या तो फिक्स डिपॉजिट कर लीजिए या तो फिर आप कोई डेप्ट Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन यहाँ पे हम ले लेते हैं। एक सर हैं, उन्होंने कहा है कि मेरी एज 42 इयर्स है and I want to invest in SBI mutual fund. SBI mutual fund पे सभी लोगों का भरोसा है और इनका जो SIP अमाउंट है वो पाँच हज़ार रुपये का है। सर आप पाँच हज़ार रुपये महीने के SIP यदि आप लगाना चाहते हैं तो आपको किसी एक फंड में एसबीआई में नहीं लगाना है, आपको कम से कम दो फंड लेके चलना पड़ेगा। कि आप यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क अपना यदि बढ़ाते हैं तो यहाँ पे दो म्यूचुअल फंड्स हम यहाँ पे लेकर के चलेंगे। यहाँ पे दो Mutual Fund एसबीआई का हमने चूज किया हुआ है। एक है एसबीआई का large and mid cap fund और दूसरा है एसबीआई का स्मॉल कैप फंड। तो एसबीआई के लार्ज और मिड कैप में आप चार हज़ार रुपये यहाँ पे अपना एलोकेट कर सकते हो आप, और एसबीआई के स्मॉल कैप फंड में आप थोड़ा सा अपना रिस्क यदि आप बढ़ाते हो तो यहाँ पे एक हज़ार रुपये स्मॉल कैप फंड में आप निवेश कर सकते हो। अब यहाँ पे जो large and mid cap fund है इसमें देखिए आपको लार्ज कैप कंपनी का भी आपको एक्सपोजर मिल जाता है और दूसरा है कि आपको मिड कैप कंपनीज में भी पैसे इन्वेस्ट करने का मौका यहाँ पे मिलता है। तो स्मॉल कैप के मुकाबले लार्ज और मिड कैप में जो रिस्क होता है वो थोड़ा कम होता है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट है टाइमिंग का। यदि आप यहाँ पे मान के चलो कि 12 से 15 साल का यदि आप टाइम यहाँ पे दे सकते हैं तो आपका एक अच्छा जो है रिटर्न यहाँ से निकल करके आ सकता है। तो सबसे पहले तो एसबीआई के large and mid cap fund के बारे में बात करेंगे। यदि इस फंड का देखा जाए फंड साइज तो बीस हज़ार आठ करोड़ रुपए का फंड साइज है, जो कि काफ़ी अच्छा है large and mid cap category में, और लार्ज एंड मिड कैप में काफ़ी अच्छा फंड है। यदि आप एक्सपेंस रेशियो की बात करो तो पॉइंट सेवन एट का यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो है, मतलब जो पैसा आप इसमें इन्वेस्ट करोगे उसको मैनेज करने के लिए, उस पर रिटर्न जनरेट करके देने के लिए फंड मैनेजर यहाँ पर पॉइंट सेवन एट परसेंट का चार्ज लेते हैं। इसके बाद यदि इस फंड का हम परफॉर्मेंस देखें रिटर्न के रिटर्न वाइज, तो ये फंड लगभग ग्यारह साल पुराना फंड है। तो ग्यारह साल से इसने लगातार जो है 17.79% का रिटर्न हर साल इन्वेस्टर्स को बना करके दिए हुए हैं। तो बीस हज़ार आठ करोड़ रुपए जो मैनेज किए जा रहे हैं वो कहाँ कहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किए गए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। मतलब आपका जो पैसा है, जो आप इसमें SIP करने जा रहे हो चार हज़ार रुपये महीने का, वो पैसा आपका कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट किया जाएगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे यदि हम फंड डिस्ट्रीब्यूशन की यदि हम बात करें तो बीस हज़ार आठ करोड़ रुपए का 40 परसेंट जो है लार्ज कैप कंपनीज में, यानी कि इंडिया की जो टॉप 100 कंपनीज हैं उसमें पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट किया जा रहा है। इसके बाद यहाँ पे मिड कैप की यदि हम बात करें तो यहाँ पे 37.38% जो है मिड साइज कंपनियों में इन्वेस्ट किया जा रहा है। मतलब कि 101 से लेकर के 250 कंपनीज जो टॉप कैटेगरी में आती हैं उसमें इस पैसे को इन्वेस्ट किया गया है। अब देखिए SEBI की जो गाइडलाइंस कहती है कि यदि large and mid cap fund manage किया जा रहा है तो मिनिमम लार्ज कैप कंपनी में 35 परसेंट पैसा इन्वेस्टमेंट करना जरूरी है और मिड कैप में भी 35 परसेंट करना जरूरी है। बाकी जो पैसा बचता है उसको फंड मैनेजर स्मॉल कैप में, डेप्ट Mutual Fund में कहीं भी वो उस पैसे को इन्वेस्ट कर सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि लार्ज एंड मिड कैप के बाद जो पैसा बच रहा है उसको स्मॉल कैप कंपनीज में भी इन्वेस्ट किया गया है। तो मतलब 13.13% क्या किया गया है, स्मॉल कैप में इन्वेस्ट किया गया है। अब यहाँ पे दोस्तों एक अच्छी बात यह है कि 42 इयर्स की एज में आपको यहाँ पे क्या हो रहा है, रिस्क जो है आप यहाँ पे ले रहे हो, लेकिन आपका रिस्क जो है मैनेज करने के लिए किस तरीके से फंड को डाइवर्सिफाई किया गया ये इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे हो कि यहाँ पे लार्ज कैप कंपनियों में ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट किया जा रहा है और लार्ज कैप कंपनियाँ जो होती हैं वो ज़्यादा रिटर्न तो नहीं देती हैं, लेकिन उसमें रिस्क कम देखने को मिलता है, ठीक है। और मिड कैप में आपको रिटर्न देखने को मिलता है, लेकिन रिस्क भी वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फंड का डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से किया गया है। अब ये जो पैसा है large cap, mid cap, small cap, अब ये पैसा जो है कितनी कंपनियों में इन्वेस्ट किया गया ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो यदि देखा जाए तो इसकी जो टोटल होल्डिंग है वो 80 कंपनीज में है। मतलब आपका जो पैसा है चार हज़ार रुपये महीने की SIP आप करोगे तो आपको 80 कंपनी में पैसा इन्वेस्ट करने का यहाँ पे मौका मिल रहा है। तो इससे क्या होता है कि आपको एक डाइवर्सिफिकेशन मिल जाता है और डाइवर्सिफिकेशन होने से लॉन्ग टर्म में रिस्क जो होती है वो कम हो जाती है और आपको रिटर्न वहाँ पे बेहतर देखने को मिलता है। इसके बाद नेक्स्ट जो फंड है एसबीआई का वो है एसबीआई का स्मॉल कैप फंड। मैंने बताया कि इसमें मिनिमम 65% पैसा जो होता है वो टॉप के 251 से लेकर के 500 के बीच की जो कंपनीज हैं उसमें पैसा इन्वेस्ट किया जाता है। तो 65% जो फंड साइज है उसका स्मॉल कैप कंपनीज में इन्वेस्ट किया जाना चाहिए।
अब यहाँ पे देखा जाए तो एसबीआई का स्मॉल कैप फंड चौबीस हज़ार आठ सौ बासठ करोड़ का इसका फंड साइज है। यदि एक्सपेंस रेशियो देखा जाए तो पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और रिटर्न भी देखा जाए तो इस फंड ने पिछले 11 सालों में हर साल 26 परसेंट का इसने रिटर्न बना करके दिया हुआ है। यदि इसके फंड डिस्ट्रीब्यूशन की यदि हम बात करें तो आप देख सकते हो कि लार्ज कैप में यहाँ पे जीरो परसेंट इन्वेस्टमेंट किया गया है। चूँकि ये स्मॉल कैप फंड है इसलिए ज़्यादा फोकस जो किया जाता है वो स्मॉल कैप कंपनीज पे किया जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्मॉल कैप में इस फंड ने 83.88% इन्वेस्टमेंट किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट है 83.88 का, इससे रिटर्न भी आपको अच्छे देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्मॉल कैप में हाई रिस्क होता है लेकिन रिटर्न भी आपको हाई मिलता है। यदि आप लॉन्ग टर्म तक, यदि मान लीजिए 10 साल, 12 साल, 15 साल का टाइम देते हो तो यहाँ पे आपको रिटर्न भी अच्छे देखने को मिलते हैं। यदि वहीं पे मिड कैप में आप देखोगे तो 9.25% बस पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट किया गया है। तो आपका जो एक हज़ार रुपये महीने की SIP होगी वो इस तरीके से यहाँ पे जो है स्मॉल कैप में ज़्यादा आपका एक्सपोजर, ज़्यादा अमाउंट वहाँ पे इन्वेस्ट होगा और मिड कैप कंपनीज में आपका अमाउंट जो होगा वो कम इन्वेस्ट किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो कि टोटल 59 कंपनीज में पैसे को यहाँ पे डाइवर्ट किया गया है। अब 59 कंपनीज में ज़्यादातर कंपनियां स्मॉल कैप की होंगी और कुछ कंपनियां जो है मिड कैप की होंगी, तो मिड कैप की कंपनीज काफ़ी कम होगी, लेकिन इस 59 कंपनीज में लार्ज कैप कंपनियां आपको एक भी देखने को नहीं मिलेंगी। ठीक है, तो 59 कंपनीज में अगेन एक हज़ार रुपये आपका डिवाइड हो रहा है। इससे भी लॉन्ग टर्म में आपका रिस्क काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है, रिस्क मिनिमाइज हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम SIP की परफॉर्मेंस लास्ट 11 इयर्स का हम देखेंगे तो एसबीआई के स्मॉल कैप फंड में चौबीस हज़ार करोड़ का एउमा फंड साइज आपने देखा था। इसमें एक हज़ार रुपये महीने की जो SIP चली है पिछले 11 सालों से, वो आप देख सकते हो कि आपका टोटल इन्वेस्टमेंट यहाँ पे एक लाख बत्तीस हज़ार का हुआ और इस फंड ने सात लाख अस्सी हज़ार बना करके दिया हुआ है। ठीक है, सीएजीआर की यदि हम बात करें तो 26.5% के सीएजीआर से इस फंड ने रिटर्न बना करके दिया हुआ है। तो वहीं पे यदि हम एसबीआई के लार्ज और मिड कैप फंड की यदि हम बात करें तो इसका भी देखा जाए तो चार हज़ार रुपये महीने की SIP जो पिछले 11 सालों से चल रही थी, इसमें पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ था और टोटल वैल्यू जो करेंट में देखने को मिल रही है वो है सोलह लाख छत्तीस हज़ार चार सौ इकतीस रुपये। ठीक है, तो यहाँ पे भी जो सीएजीआर है वो 17.79% के अकॉर्डिंग जो है इस फंड ने जनरेट करके और पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार को इसने सोलह लाख रुपए बना करके दिए हुए हैं। तो पास्ट का जो 11 इयर्स का रिटर्न है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हो। अब इसके बाद यदि आप करेंट में, जैसे सर ने यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कि मैं SBI mutual fund में इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूँ, अगले लेट सपोज कि 12 से 15 साल यदि ये टाइम देते हैं तो इनको क्या वैल्यू देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे हमने SIP कैलकुलेटर ओपन किया हुआ है। सबसे पहले तो SBI small cap fund का परफॉर्मेंस हम अगले 15 साल के लिए यहाँ पे देखेंगे तो यदि आप एक हज़ार रुपये महीने की SIP यदि आप इसमें करते हो अगले 15 साल के लिए, और यहाँ पे एक्सपेक्टेड रिटर्न हम 18 परसेंट का लेके चल रहे हैं, क्योंकि पिछले 11 सालों में आपने देखा 26 परसेंट का रिटर्न SBI का स्मॉल कैप फंड ने निकाल करके दिया हुआ है। अब नेक्स्ट 15 इयर्स मतलब आज से 15 साल का यदि हम कर रहे हैं तो मैं हमेशा क्या करता हूँ, रिटर्न में थोड़ा सा यहाँ पे माइनस करके चलता हूँ। उसके पीछे कई काफ़ी सारे रीजंस हैं, जैसे टैक्स हो गया, इसके बाद Mutual Fund का अंडर परफॉर्मेंस हो गया, अगले तीन से चार साल यदि फंड नहीं सही से परफॉर्म किया तो उस केस में आपको रिटर्न भी कम हो सकते हैं। इसके बाद एक्सपेंस रेशियो हो गया, काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं जिसको मैं कंसिडर करके चलता हूँ। तो यहाँ पर मैं एटीन परसेंट का एक ऑन एन एवरेज रिटर्न लेकर के चल रहा हूँ। यदि आपको इससे ज़्यादा मिल जाता है दोस्तों तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं तो आपको मिनिमम इतना एक्सपेक्ट करके चलना चाहिए स्मॉल कैप फंड में। तो 15 इयर्स में आपकी एक हज़ार रुपये महीने की SIP जो चलेगी उसमें आपका टोटल जो इन्वेस्टमेंट होगा वो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये का होगा। और आप 18 परसेंट के सी से यदि चलें तो टोटल जो आपका रिटर्न बनेगा वो seven lakh thirty nine thousand rupees का बनेगा। टोटल वैल्यू आपकी आएगी वो नौ लाख उन्नीस हज़ार रुपये आएगी, ठीक है। तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये का आपका इन्वेस्टमेंट है और आपका जो वैल्यू यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो टोटल नौ लाख, तकरीबन दस लाख आप मान के चलिए। यदि रिटर्न में थोड़ी सी बढ़ोतरी हो जाती है तो आपको देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद SBI के large and mid cap fund की हम बात करेंगे। यदि चार हज़ार रुपये महीने यदि इसमें इन्वेस्टमेंट होता है नेक्स्ट फिफ्टीन ईयर्स के लिए, और यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड एनुअल रिटर्न हम लेके चल रहे हैं वो फिफ्टीन परसेंट का लेके चल रहे हैं, क्योंकि आपने देखा कि SBI का लार्ज एंड मिड कैप पिछले इलेवन ईयर्स में सेवनटीन पॉइंट सेवन नाइन परसेंट का रिटर्न दिया था, ठीक है। तो हम यहाँ से अब अगले पंद्रह साल का लेके चल रहे हैं तो दो परसेंट का यहाँ भी हम थोड़ा सा मार्जिन लेकर के चलेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका टोटल जो अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो सात लाख बीस हज़ार इन्वेस्ट होगा, ठीक है, अगले पंद्रह सालों में चार हज़ार रुपये महीने की SIP. और आपका जो यहाँ पे टोटल वेल्थ बनेगा, यानी जो टोटल रिटर्न आप कमाएंगे वो कमाएंगे उन्नीस लाख सत्तासी हज़ार चार सौ बावन रुपये, ठीक है। और टोटल वैल्यू जो आपके हैंड में देखने को मिलेगी वो सत्ताईस लाख के आसपास देखने को मिलेगी। तो आपका यहाँ पर इन्वेस्टमेंट जो है सात लाख बीस हज़ार इन्वेस्टमेंट आपके SBI के large and mid cap fund में अगले पंद्रह सालों के लिए होगा और एक लाख अट्ठासी हज़ार रुपये आपका SBI के स्मॉल कैप फंड में होगा। तो टोटल मिला के चलते हैं तो लगभग आप मान के चलो कि दस लाख रुपए का आपका इन्वेस्टमेंट होगा और टोटल जो वैल्यू आपको देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी आपको लगभग छब्बीस से सत्ताईस लाख रुपए की वैल्यू आपको देखने को मिल सकती है। तो I hope कि आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा और इस तरीके से SBI mutual funds में आप इन्वेस्टमेंट अपना शुरू कर सकते हैं, SIP कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much for watching this video.